आजादी के 75 साल बाद ग्रामिर शेत्र आज भी मुलबूत सो मस्याओं से जूज रहे हैं ऐसी ही एक गाउं छतरपुर जीले के चंदरा शेत्र का हिर्देव पुर्वा है जहां पहुँचने के लिए अब तक सड़क मार्ग ही नहीं बना है सड़क ना होने से अंजान बीजेपी विधायक राजेश प्रजापती एक स्कूल का उद्घाटन करने गाउं पहुचे जहां उन्हें कई बार मुश्किलों का सामना करना पड़ा जिसके बाद उन्होंने सड़क बनवाने का वादा किया विधायक ही देव पुरवा गाउं के एक शासकी स्कूल का उद्घाटन करने अपनी लगजरी गाड़ी से गए थे लेकिन गाउं तक पहुचने के लिए उनकी लगजरी गाड़ी जवाब दे गई कीचर से सनी सड़क से जाने के लिए विधायक ने अपना वहन छोड़कर ट्रैक्टर से सवारी की लेकिन इस सड़क पर ट्रैक्टर भी धस गया बेचारे विधायक परेशान होकर पैदल सड़क किनारे होते हुए आगे बढ़े जब ट्रैक्टर कीचर से निकलाया तो एक बार फिर वह ट्रैक्टर पर सवार होकर गाँ पोँचे और स्कूल का उदघाटन किया अब गाँवालों की सड़क की मांग को विधायक ने बरसाथ के बाद वनवाने का वादा किया है लेकिन गाँवालों की माने तो ना उनके पास कोई सुविधा है ना उन्हें सरकारी उजनाओं का लाव मिलता है यह चंद यमा पूछ लिया सक्रेट्शी से परधान से और वो से पठवारी से कि भरे यदाई का मजना लाग है कि नहीं लाग यह चार पुर्वा का बता आई दी ऐसे बड़ बड़ा का दूतिया हुना देदाई का पहला है मांग लाए आपका ब्राइट फ्यूचर बुला रहा है संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्डीती से उटमीती तक दखन न्यूद आप क्या थे? आप देख रहे हैं दखन न्यूद